हेलो ओल वेलकम टू आर यूरियूप चैनल सिविल स्टैप हिमाचल तो आज हिमाचल परदेश के पंदर में मुख्य मंत्री शिरी सुखविद्द सिंग सुख़ुजी के द्वारा शपत दिन हिमाचल परदेश का जो पॉलिटिकल इतिहास है उसके बारे मैं जानने का है कि कि इस तरीके से इस बार हमारे पंदर में मुख्य मंत्री ने चौदमी विधान सभा के लिए शपत थी अगर हम लोग हिमाचल परदेश की बात करेंगे तो हिमाचल परदेश की फॉर्मेशन 15 अपरेल 1948 में 30 प्रिंसली स्टेट्स के द्वारा की ये 30 प्रिंसली स्टेट्स वो आप एक ICS ऑफिसर हुआ करते थे उन्हीं को ही सारे का सारा हमाचल परदेश को संभानने का responsibility दिया गया लेकिन जो हमारे लोग थे उससे बहुत ज़्यादा प्रसन नहीं थे क्योंकि ICS ऑफिसर जो है वो कही न कहीं जिस तरीके से अंग्रेजी administration चला करता था British administration चला करता उसी तरीके से हिमाचल को चलाने का प्रयतन कर रही थे बाद में जब 26 जनबरी उन्हीं सो पचास को हमरे देश का संभिधान लागू हुआ तो हिमाचल परदेश को part C state का दर्जा दिया गया part C state दर्जा दिने का सीधा सीधा मतलब था कि अब हिमाचल परदेश के अंदर एक बिधान सभा बनेगी एक legislative assembly बनेगी और हमारे देश के अंदर 1951 और 1952 में क्योंकि हिमाचल परदेश थोड़ा सा hilly area है तो वैसे तो हमारे देश में February में election होने थे 1952 में पर क्योंकि result 1952 में आया जहां पर माचल परदेश की विधान सभा जिसकी उस समय पर जो टोटल स्ट्रेंथ हुआ करती थी 36 उसमें से 36 में से 24 मले जो हैं वो Congress Party के बने और Dr. Y.S. परमार जी जो की सिर्माट डिस्तिक से थे वो हमारे परदेश के पहले मुख्य मंतरी बने लेकिन यहां पर आपको एक चीज ध्यान रखने के वशक्ता है कि जो Legislative Assembly Part C State की बनी बाद में क्योंकि Part C State का दरजा 1956 में हटा दिया गया यही कारण है उस Legislative Assembly के elections को हम लोग count नहीं करते है count का मेरा मतलब क्या है कि जब इस बार हमने कहा कि चौदमी लोग सभा का election हुआ तो उसमें वो वाला जो 1952 वाल election है उसको consider नहीं किया जाता है तो जब 1952 में हमारे परदेश में Legislative Assembly बनी तो कहीं ने कहीं वो एरिया जो हजारों सालों से राजाओं के अधीन थे प्रिंसली स्टेट्स के अधीन थे उनको पहली बार democratic participation का मौका मिला जहां पर राजा का बेटा राजा नहीं जहां पर जो लोग चाहते थे जिसको राजा बनाना लोग चाहते थे अपने अधिकारों को exercise करे कि कोई उनके लिए कोई उनके लिए development के program चलाए तो उसका ज परदेश के अंदर एक reorganization हुई जहां पर यह पार्ट A, पार्ट B, पार्ट C, पार्ट D states थी इनके दरजे को खतम कर दिया गया और हमरे पूरे के पूरे देश को states and union territories में डिवाइड किया गया यह वह वाला टाइम है 156 का हिमाचल परदेश के लिए बहुत positive टाइम नहीं ह लेकिन state organization commission के द्वारा उस demand को नहीं माना गया और हमाचल परदेश को पूरन राज्य का या हमाचल परदेश को state का दरजा तो नहीं मिला लेकिन हमाचल परदेश को या हमाचल परदेश की जो unique identity थी उसको बचाने के लिए हमाचल परदेश को union territory का या केंदर शाषित परद परदेश किया territorial council में अब देखिए territorial council के अगर हम बात करें तो territorial council के पास उतनी power नहीं थी जितनी power legislative assembly के पास हुआ करती थी तो कहीं न कहीं हमाचल परदेश को पॉलिटिकल इतिहास है वहाँ पे लोगों की जो true representation है अब वो हम लोगों को उतने अच्छे तरीके से देखने क नहीं मिली जहां रखिए बहुत कम प्रदेश हमारे देश के अंदर ऐसे हैं जिनके पॉलिटिकल इतिहास में काफी struggle रहा है नहीं तो हमने देखा कि कोई भी स्टेट जब भी डिमांड करते थी कि उसको राज्य का दर्जा दिया जाए या कोई भी एरिया डिमांड करता थ लेकिन इमाचल प्रदेश के साथ जो हम लोग ऐसा नहीं देखते हैं शायद इसका सबसे बड़ा कारण था कि इमाचल प्रदेश का जो साइस था वो बहुत जादा बड़ा नहीं था और उसके साथ साथ उस specific time पे जो हमारी केंद्री सरकार थी वो बड़े राज्यों के favor मे जब वो financially self-reliant हो अपना खर्चा खुश चला सके उसके पास resources हो उसके पास administrative viability हो तो कुछ ऐसे grounds थे जो शायद उस समय पे इमाचल प्रदेश फुल्फिल नहीं करता था यही कारण था 1956 में इमाचल प्रदेश जो है उसको union territory का दर्चा दिया गया लेकिन उसके बाद इमा अल्टिमेटली 1962 में पूरी हुई जहां पे 1962 में हिमाचल प्रदेश के अंदर और कुछ और union territories के अंदर जो है वो legislative assembly का provision किया गया और हिमाचल प्रदेश में 62 में legislative assembly के पहले election हुए जिनको count करते करते इस वार हम लोग 14 में election देखते हैं no doubt भीज में हिमाचल प्रदेश जो ह प्रदेश के फिर से मुख्य मंतरी बने या हमारी जो union territory के अंदर शाशित प्रदेश था उसके फिर से मुख्य मंतरी बने उसके बाद 67 में 72 में फिर से डॉक्टर Y.S. परमार जी के द्वारा जो है वो Congress Party फिर से वाई इस परमार जी जो हमारे प्रदेश के मुख्य मंतरी उसके बाद 1977 में Congress Party पहली बार इस election को हरी और जन्ता पार्टी ने अपनी सरकार बनाई शांता कुमार जी पहले non-Congression Chief Minister of हिमाचल प्रदेश बने और उसके बाद का जो हिमाचल प्रदेश का इतिहास है वो काफी अलग है क्योंकि जैसे ही शांता कुमार जी जो है वो हमारे प्रदेश के Chief Minister बने उसके दो-तिन साल के बाद उनको कुर्सी से हटना पड़ा फिर से Congress के पास जो वो सत्ता आई 1985 तक आते आते Congress के बीच में रामला ठाकुर जी चीफ इनिस्टर है और उसके बाद बीरवद्र जी रहे लेकिन उसके बाद का जो हिमाचल प्रदेश का ऐसा है कि 1985 से लेकि 1990 तक Congress जीती, 1990 से 93 तक BGP जीती, 93 से 98 तक Congress जीती तो ये वाला जो पूरे का पूरा सिस्टम है, alternate हर बार नई सरकार बनाने का जो सिस्टम है वो इस बार भी continue रहा, 1985 के बाद इस सिस्टम को 1985 के बाद इस सिस्टम को हम लोग कहीं न कहीं continue देखते हैं, लेकिन यहां पर एक चीज गौर करने योग्य है, वो क्या है, कि जो Congress Party है, वहां पर जितने भी Chief Minister रास तक बनाएगे, चाहे शरी विरी बदर जी हैं, या जी थे, या डॉक्तर रामला धापूर, या फिर Y.S. परमार जी थे, यह सारे के सारे जब उन एरियास को बिलॉंग करते थ जो ओल्ड हिमाचल, ओल्ड हिमाचल का मत्रब क्या है, कि वो हिमाचल जो पंदरा अप्रेल उनिस्वारतालिस को जिसका गठन किया गया था, हलांकि यह जो ओल्ड न्यू अपर लोवर, यह जो डिफरेंशेशन है, यह आजकल के समय के उपर हम लोगों को बहुत जादा दे प्रेंश देखने को मिलता था, और यह जो ओल्ड और न्यू एरियाज है, इसके पीछे के कहाने भी में आप लोगों के साथ जरूर शेर करूंगा, देखे, हिमाचल प्रदेश 1850 या 1846 से पहले-पहले के अगर मैं बात करूंगा, तो हिमाचल प्रदेश में चाहे आप कां लेकिन जो 1840 में जब अंग्रेज़ों और सिखों का युद्ध हुआ, जहां पर सिखों की पराजे हुई, तो उसके बार जो एरियाज सिखों के कंट्रोल में थे, जो हिली एरियाज सिखों के कंट्रोल में थे, वो एरियाज जहां वो अंग्रेज़ों के कंट्रोल में चले की तो अठारागों पचास के बाद में क्या हुआ कि जो ये कांगडा या जो बाकी बाद में हिमाचल पदेश के अंदर एरिया जहेड हुए ये एरिया अंग्रेजों के नियंत्रण में रहे और जो बाकी प्रिंसली स्टेट्स हैं जिन्होंने मिलके 15 अपरेल को हिमाचल पद करते हैं तब हम इसको कभी भी रिजनलिजम के साथ रिलेटिनी करते हैं कि है तो हमारा एक ही हैं तो हम एक दूसरे के साथ connected भी लेकिन फिर भी हम दोनों के बीच में जो किसी ना किसी तरह के जो differences है उनको create या उनको highlight करने की कोशिश करते हैं clear तो देखे इस बार पहली बार ऐसा हुआ कि Congress Party जो old areas थे वहीं से ही आज तक हम लोगों को Chief Minister देखने को मिले लेकिन इस बार first time ऐसा हुआ कि जो new areas थे क्योंकि जो हमारे प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर जोनों ने आज ही ओथ ली है ये हमिरपूर डिस्टिक्स से हैं जो पहले कांगड़ा का हिस्सा हुआ करता था 1972 में हमिरपूर को कांगड़ा से अलग कर दिया गया तो हमिरपूर के अंदर ये constituency है नदान ये वहां से भी लॉंग करते तो कहानी सिंपल सी क्या है कि जो राजनिती है वो starting में old और new areas के बीच में इसलिए भी थी क्योंकि new areas पंजाब से तो उनकी जो स्थिती है उसमें काफी changes आएगी उसमें शायद थोड़ा सा डिले हुआ जिसके कारण अपर और lower या old और new हिमाचिल के बीच में थोड़ा सा difference हम लोगों को देखने को बिला और इसके बीच एक और reason भी है कि जो हमारी princely स्टेट्स थी वहां पर प्रजा मंदल movement बहुत ज़्यादा strong हुआ करती थी प्रजा मंदल movement राजाओं से democratic अधिकार मांगा करती थी तो प्रजा मंदल movement उन्यसोड़ ताली में अपने आपको Congress में merge कर देती तो उब्वीस ही बात है जो प्रजा मंदल के leaders थे वो सारे Congress party में चले जाते हैं तो उन areas में जो old हिमाचल की areas है वहां पर Congress party आपको जादा समय तक strong देखने को बिलेगी हलांकि जब 2017 यानि कि से पहले जब election हुए थे तब हम लोगों ने देखा कि अब जो parties है अब उसके बीच में नहीं रही है कि अपर में कौन जिते गाई old areas में कौन जिते गा new areas में कौन जिते गा और इवन 2022 के भी जब election हुए तब भी हम लोगों ने लिखा कि इस तरह का जो regionalism है वो अब हम लोगों को हिमाचल प्रदेश के अंदर देखने को कोई भी आ रही है लेकिन यहीं के ही लोगों की जो विश है यहीं के लोगों की जो aspirations उसको फुल्पिल करने के लिए बन रही है तो अब हम लोग बात करते हैं जो इस बार का हमारा election हुआ उससे related के इनके points के उपर हम लोगों ने ध्यान देखा है तो अगर हम लोग चौदमी विधान सवा की बात करें तो इस बार जो टोटल रिजिस्टर्ट वोटर्स थे हमाचर परदेश के अंदर वो थे 55,92,828 जिसमें से मेल वोटर्स 28,54,945 फीमेल वोटर्स 27,3,845 इसके साथ ताथ इस बार टोटल वोटिंग परसेंटेज रही 75.60 जिन में से 0.59 परसेंट वोट जो थे वो नोटा हुए यानि कि वहाँ पे लोगों ने किसी भी कैंडिडेट को वोट नहीं किया इस बार जो टोटल अमबर ऑफ कैंडिडेट्स इलेक्शन में खड़े थे उनकी संख्याती 412 जिन में मेल कैंडिडेट थे 388 और फीमेल कैंडिडेट थ जो है वो इलेक्शन जीत पाई जिनका नाम है रीना कश्यप जो सिर्मौड डिस्टिक में पच्छड जो रिजर्व सीट है उसको वो जीत किया है इसके साथ साथ हाइस्ट पोलिंग बूथ अप दी वोल्ड की मैं बात करूं जो की हिमाचल प्रदेश के अंदर मौजूद ह जो है इसका नाम है तशीक आंग जो लौल एंस पीति के अंदर हमें देखने को मिलता है जिसमें टोटल 52 वोटर्स है और इस पार 52 वोटर्स जो है उन्होंने एलेक्शन में पार्टिसपेट किया तो 100% वोटिंग परसेंटेज है वो हम लोगों को तशीक आंग में देखने को मिली इसके साथ साथ हिमार्चल का जो सबसे छोटा पोलिंग स्टेशन है उसका नाम है का जहां पे टोटल 16 वोटर्स जो है वो रिजिस्टर्ड है 16 वोटर्स मैं से 14 वोटर्स ने जो है अपना वोट कास्ट किया और इसके अलावा जो वहां पे मौजूद चार सेक्यूर इस पोलिंग स्टेशन के उपर अपना वोट कास्ट किया इसके साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो भारते जनता पार्टी को 25 seats मिली 43 परसेंट वोट शेर के साथ इंडिया नाशनल कॉंग्रिस को 40 seats मिली 43.9% वोट शेर के पास आमादमी पार्टी को 0 seat मिली 1.10% के साथ बहुजन समाज पार्टी को 0 seat मिली, लेकिन ये 53 seats के उपर लड़ी थी, राष्टिय देभूमी पार्टी जो है उसको 0 seat मिली, ये 29 seats के उपर लड़ी थी, Communist Party of India Marxist जो है वो 0 seat उसको मिली, 11 seats के उपर लड़ी थी और 0.66% जो वो इसको vote मिले, तो इस तरीके से जो है वो आप लोगों को पूरे का पूरा जो हिमाचल है वहाँ पर voting percentage के बारे में idea होना चाहिए, अगर मैं बात करूं election के बाद oldest MLA की जिनकी जो age है वो सबसे जादा है, उनका नाम है धनी राम शांडिल, solar constituency को represent करते हैं 82 years जो इनकी age है, इसके साथ साथ youngest MLA है चतन्य शर्मा जो गगरेट से है 28 years के है, इसके साथ साथ इस बार जो schedule cast के लिए total seats reserved थी, वो है 17 जिनमें से 12 seat हैं Congress के द्वारा जीती गई, schedule tribes के लिए जो reserved seats हैं हिमाचल परदेश के अंदर वो है 3, जिनमें हैं लाहोलेंस पीति के नौर और तीसरी है बर्मौर, इन तीनों में से लाहोलेंस पीति के नौर जो है वो Congress Party के द्वारा जीती गई, अगर हम लोग बात करें margins का यानि कि जहांपे victory margin जो को सबसे narrow और सबसे जादा रहा, तो सबसे narrow victory margin रहा, हमिरपूर के अंदर एक भोरंज constituency है, वहाँ पे शुरिश कुमार Congress के जो है, उन्होंने BGP के जो candidate है, उनको 60 vote से हराया, जो सबसे बड़ा margin रहा, जहांपे सबसे जादा vote से कोई जीता, वो है हमारे प्रदेश के पूर्ब मुख्यमंत्री जिनका नाम है जैराम ठाकूर, जिन्होंने चेत राम को 38,000 एक्षिप्रियासी बोट से हराया, और ये हराया इन्होंने अपनी constituency से राज से, इसके साथ साथ जो तीन independent ML हम लोगों को इस बार देखने को मिले, अगर हम लोग बात करें percentage wise तो इस बार जैसे मैंने आपको थोड़ देर पहले बताया, कि जो total weight voting percent है वो 75.60% है, जो highest voting percent है पिछली साल पिछली बार के मुकाबले जादा है, तो जो district जिसमें सबसे जादा हमें voting percent देखने को मिला, वो district है सिर्मौर जहांपे 79.91% जो है वो वोट डले और जो lowest हम लोगों को देखने को मिला, तो lowest जो है वो है टांगडा district के अंदर, सौरी, lowest है हमिरपूर district के अंदर जहांपे हमें 71.80% वोट जो है वो देखने को मिले, तो यह हमारे जो elections थे इस बार की उनकी highlight थी, तो जैसे ही बाकी जो information है सरकार बनने से related release की जाएगी तो वो भी हम आप लोगों के साथ share करेंगे, तो इसे के साथ आज के session को मैं कर रहा हूँ, खतम मिलते हैं, जल्दी ही तबते के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थेक़्िए.